कीमत को नहीं बढ़ाया गया बलके पेट्रोल में और डीजल में क्रीवन 19.20 रुपए की कमी की गई इस पीरियड में और केरसीन आइल मिठी के तेल और लाइट डीजल आइल में 39.30 रुपए की कमी की गई इंटरनेशनल कीमतों के बावजूद और रुपए की कदर में जो स्टेट बैंक की तरफ से एक्शन्स हुए उस में जो रुपए की कदर में कमी के बावजूद वजिराजम शवाज शरीफ साब की हदायत पर ओगरा के साथ ये तैयुन किया गया कि मिनिमम पराइस को इंक्री किया जाए इन चारों प्रॉडक्स में पब्लिक के लिए और इसको आज इतवार 29 जनुरी सुबह 11 वज़े से ये कीमते लागू होंगी फैसला ये हुआ है कि पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 35-35 रुपए फी लिटर इजाफा होगा और केरोसीन आईल और लाइट डीजल आईल में 18-18 रुपए का इजाफा होगा इस इजाफा के बाद जो नई कीमते आज 11 वज़े से मुल्क में लागू होंगी वो पेट्रोल 249 रुपए 80 पैसे फी लिटर हाइ स्पीड डीजल 262 रुपए 80 पैसे फी लिटर केरोसीन आईल 199 पैसे फी लिटर और लाइट डीजल आईल 187 रुपए फी लिटर मुकरर किया गया है मुझे अमीद है कि इस जो इमीजेट एक्शन लिया गया है आज ओगरा की रेक्मेंडेशन पे कि ये जो आरजी जहीरब अंधोजी हो रही है और कुछ जगह से किल्ट का जो यानि फीड़बेक मिल लिए उसको खतम करने के लिए उन्होंने हकोमत पाकिस्तान और जीराजम से दर्खास की है कि ये कीमतों का तायून फौरी तोर पे कर दिया जाए आज से और अनौंस कर दिया जाए ताकि ये जो एक आर्टिफिशल एक यानि सिचुएशन क्रीट की जा चुकी है इसको फौरी खतम हो जाएगा इन्शालला मुल्क में इन तमाम प्रॉडक्स की जो यानि टोटल कॉंटिटी बहुत मुनासिब मिदार में महजूद है और नॉमल हलाद में कोई वज़ा नहीं कि किसी जगा पे भी ये किल्लत होती ये सिर्फ अपने ज्यादा कीमत के इंतजार में और चुके मीडिया में और सोशल मीडिया में कहीं यानि संताली स्पेस लेके असी रुपैदा कैल्कुलेट करके बताया गए ये बढ़नी है तो मेरा ख्याल है कि वो एक उनके लिए एक इंसेंटिव हो गया उनफर्शनेटली तो इसलिए इन कीमतों का इलान अभी किया जा रहा है और ये अभी 11 बजे 2-3 मिनट के बाद 11 बजे से ये लागू होगी और मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ कि पैक्टल और डीजल की कीमतों में 35 पे फील लिटर इजाफा है और केरसीन ओयल और लाइट डीजल ओयल में 18-18 पे फील लिटर इजाफा है अब सब को हामियों नसर हो बहुत शुक्रिया ठीक है बटा झाल